नमस्कार, आज हम बात करेंगे कुछ natural tips के बारे में, जिससे आप अपने body को detoxify कर सकते हैं, या body में जबाँ कुछ additional toxins को हटा सकते हैं. Normally हमारे body में multiple detoxification systems होते हैं, जैसे कि liver, kidney, skin, lungs, intestine, ये 5 detoxification अपने यापे body में intrinsic systems होते हैं, जो हर तरह के toxins जो भी body में एकटा होते हैं, जिस भी तरह के चीजों को ये हटा सकते हैं, उनको ये हटा देते हैं, इसके अलाबा किसी detoxification therapy या किसी herbal remedy या किसी और तरह की remedies जो detoxification के लिए दी जाती है, वो ज्यादा तरह I don't think recommended है, उससे additional कोई फाइदा होगा, ऐसा नहीं है. अगर हमारे intrinsic body के system पाचों काम कर रहे हैं अच्छे से तो बाहर की किसी therapy की जरुवत नहीं है, अगर ये system properly काम नहीं कर रहे हैं, तो चोटी-मोटी बाहर की आप अधर कुछ therapy लेते हैं तो वो कुछ काम नहीं करेगी, फिर उसके बाद dialysis और बड़ी-बड़ी machine द्वारा ज आज हम बात करेंगे कुछ natural तरीके जो free of charge available है, जिसको आप use कर सकते हैं, जिससे body का कुछ intrinsic cleaning या detoxification process को आप better बना सकते हैं, ये चीजे नुकसान दायक नहीं है, free of charge available है, इसलिए इन चीजों को अगर आप use करें, तो कुछ additional फायदा आपको मिलेगा, topic पर जाने से पहले, ज बहुत सारे तरह के toxins जो है, जो motion के रस्ते और kidney के रस्ते बाहर निकल जाते हैं, अगर आपको body को detoxify करना है, तो अच्छा pure शुद पानी पीजे, इन बर में 3-4 liter पानी पीते हैं, तो additional toxins को, खासकर जो kidney के रस्ते निकलने वाले toxins है, उसमें वो definitely मदद करता है, motion के रस्ते न और most free of charge available है, इसके अलबा है balanced diet, nutrient dense food लीजे, साग, सबजी, whole grains, lean proteins और healthy fats को ज्यादा मात्रा में लीजे, इसमें वो necessary body nutrients होते हैं, जो optimal body function के लिए अच्छे हैं, ये सारी चीजे आपकी हर तरह की body के functions के लिए अच्छे हैं, सारे organs के काम के लिए अच्छे हैं, और आपको body को healthy रखते हैं, जिससे कि आपका सारे systems अच्छा काम करेंगी, और systems अच्छे काम करेंगे तो definitely detoxification भी अच्छे से काम करेगा, तो आप उसको incorporate करें, use करें तो अच्छा है, इसके लिए नेक्स इंपॉर्ट टिप है, processed foods कम लीजे, कोई भी चीज जो की, जिसमें added sugar, preservatives या salt इसे sugar भी मत लीजे, sugar भी body के inflammation को बढ़ाता है, जितना ज्यादा आप sugar लेंगे, उतना body एक तरसे, उसमें toxin इखटा होगा, और वो body को नुकसान करेगा, भजन भी बढ़ेगा, सारे systems में inflammation related damage होगा, तो आप sugar को जहां तक बने, कम रखें, इसके लाबा, fiber वाली चीजे ज् सबजी है, whole grains है, legume products है, ये सारी चीजों में fiber content ज्यादा होता है, ज्यादा तर vegetarian food products जो भी होते हैं, सब में fiber content अच्छा होता है, तो इसको लेने से आपको definitely कुछ फाइदा मिलेगा, कुछ हद तक detoxify करने में body को मदद मिलेगी, इसके लाबा, active रही है, जितना आप regular exercise जितना आप body को active रखेंगे, बैटे-बैटे का जीवन नहीं रखेंगे, वो body के metabolic systems को activate करता है, body के blood circulation को activate करता है, body के lymphatic flow को activate करता है, तो regular exercise करने वाले लोगों को definitely body का metabolism अच्छा रहता है, body में toxin जो निकल बनते हैं, वो जल्दी flush out हो जाते है, body उसको manage ज्यादा better way में body का inflammation or inflammation related damage काफी हग तक कम होता है, आप अच्छी नीन रखेंगे तो आपको अच्छी health में लेगे, इसके लाबा mental stress को कम रखें, बहुत सारे body में जो toxins हैं या बहुत सारे जो problems creating चीजे हैं, वो body में stress की वज़े से बढ़ जाता है, जितना mental stress ज्यादा लेंगे, उतना body में toxic products ज्यादा होंगे, अच्छा rest करिए, yoga, meditation, prana, deep breathing exercise करके, mental stress को कम करिए, meditation करिए, यसी आदे चीजों से आपका mental stress level कम हो जाएगा और बीमारी घर नहीं बनाएगी, इसके लाबा alcohol को मत लीजे, बहुत सारे additional toxins body में, alcohol की वज़े से आता है, और alcohol से liver kidney का function भी compromise होता है, जिससे आ आपको दिक्कत होती है, तो toxin से बचना है, तो alcohol से बचिए, इसके लाबा, आपके body में बहुत ज़्यादा caffeine नहीं जाना चाहिए, चाय, coffee और caffeinated drinks, जो energy drinks आती है, इसमें caffeine content ज़्यादा होता है, तो जहां तक possible है, इनसे बचिए, ये body के toxin, metabolism system को नुकसान करते हैं, और body को ह इसके लाबा, smoking या tobacco में जो toxins है, उनसे बचिए, बहुत सारे body के toxin आते हैं body में, वो smoking और tobacco से आते हैं, toxin को हटाने के system को ये adverse effect भी करता है, तो जो लोग smoking या tobacco के आदरत रखते हैं, उनके body में toxic products जमा होने का बहुत ज़्यादा कारण बन जाता है, इसके लाबा, अगर आ easily available है, garlic यानि लेसुन, ginger यानि अदरग और turmeric यानि हल्दी, इसमें anti-inflammatory properties होते हैं और कुछ detoxification properties होते हैं, इनको आप try कर सकते हैं, कुछ herbal products और available भी रहते हैं, आप उनको try कर सकते हैं, मैं बहुत साथ recommend नहीं करूँगा, लेकिन आप उनको try कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो किसी specific healthcare professional के साथ discuss करके इंको use कर सकते हैं, और जहां तक possible है, बहुत ज़्यादे additional chemicals चाहें, वो herbal हो, चाहें, वो alopathy की हो, ज़्यादा लेने से फाइदा नहीं होता, next है कि mindful eating करें, खाना खाते संवे भी आप ध्यान रखें, ध्यान साथ खाहने पर focus करिए, present पर focus करिए, क्या आप खाहरे हैं, कितना आप खाहरे हैं, किस तरह की चीज़े का रहे हैं, balanced कि unbalanced का रहे हैं इन सारी चीजों पर फोकस करेंगे तो थोड़ा आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा आपका खाने के माध्यम से जो बॉड़ी के टॉक्सिक प्रोड़क्स बॉड़ी में चले जाते हैं उस पर आप अंकुष रख सकेंगे बहुत जादा oily spicy junk food आप नहीं खाएंगे अगर आप proper ध्यान देके खाना काते हैं uncontrolled way में, unplanned way में बिना ध्यान दिये जो लोग खाना काते हैं उनके body में toxins बढ़ी जाते हैं इसके लबा आपने आतों की health को improve करने के लिए gut का normal bacterial flora को improve करना चाहिए नॉर्मल जो घट अपनी आतों में जो bacteria होते हैं वो आपके यह digestion को improve करते हैं और खराब bacteria को आघर करने नहीं देते हैं दही, saurkraut, kimchi और kefir यह सारे जो fermented food products है यह आपके normal आतों के bacterial flora को improve करते हैं इसके लावा onion, garlic यानि प्यास और लसुन, asparagus और केला यह आपकी normal bacterial flora को nourish करते हैं उनको normal portion देते हैं तो यह भी आपके bacterial flora के लिए अच्छे हैं इसके बज़े से आपका intestine का काम अच्छा होगा और आपका overall आतों से जो detoxification होना है या जो gut के द्वारे detoxification होना है वो improvise होगा इसके लावा कुछ environmental toxin के exposure से खुद को बचाएं जो area में pollution बहुत जादा है जो area में radiation बहुत जादा है जो area में abnormal चीज़े जादा है chemicals वगर जादा है वहां पर जाना avoid कीजिए उस तरह के वातावरन से खुद को बचाएं बहुत जादा गर्मी ठंडी के exposure से भी खुद को ब करती है बॉडी में toxin जो है उसको कम करती है और overall आपकी सारी activities या metabolism improvise होती है जिससे आपका system proper काम करता है बॉडी का inflammation कम होता है regular health check-ups करिए at least साल में एक से दो बार blood check-up और important test जो है जैसे eco treadmill x-rays है sonography वगरे यह साल या दो साल में एक बार करना चाहिए इससे अगर कोई body को problem या को बिमारी develop हो रही है तो आपको जल्बी पता चल जाएगा जिसको manage करना थोड़ा easy रहेगा खुद का care भी करिए अब खुद को proper ध्यान रखे क्या आप खा रहे हैं क्या आप पहन रहे हैं किस वातावनर में जा रहे हैं वहाँ पे आपको को problem तो नहीं होगी वह सारी चीजों का अगर आप proper ध्यान रखेंगे तो आपको ज्यादा अच्छा की body चलेगी खुद का ध्यान रखने में personal hygiene भी involved है जैसे regular स्नान करना, regular अपनी body को clean रखना, body को infection से बचाना इसके लाब आप reading कर सकते हैं कोई books या novels, music सुन सकते हैं, dance कर सकते हैं ये सारी चीजे अपकी self-care में आती हैं चितना आप ये सब चीजों को करेंगे उतना आपकी purified रहेगा औ उतना आपको unnatural toxins या इस तरह की अलग-अलग remedies के लिए नहीं जाना पड़ेगा, फिर भी अगर कोई problem हो तो healthcare professional से मिलिया और जो scientifically approved therapies हैं या जो scientifically approved चीजे हैं उनको follow करिए अगर आपको actual में कुछ benefit चाहिए, unnecessary नुसके या remedies या जो भी चीजे लोग sell करते हैं, detoxification के नाम से नाचरल चीजे जो आपके detoxification process को थोड़ा speed करेगी, इसमें पानी जादा लेना, fiber जादा लेना, ताजा फल सबजी जादा लेना, नील अच्छी रखना, smoking, alcohol, tobacco ये सब चीजे को बंद रखना, उसके अलाबा regular exercise करना, regular health check-ups करना, herbal remedies लेना, फल सबजी और ये सारी चीजे, fiber चीजों को जादा लेना, natural probiotics जैसे दही वगर को जादा लेना, natural gut के जो bacteria को बचाते हैं, जैसे प्याज है, अध्रक्या, केला है, asparagus है, इस सब चीजों को जादा लेना, mental relaxation techniques करना, खुद का ध्यान रखना, regular health check-ups कराना, और अगर कोई problem हो तो doctor को दिखाना, ये सारी चीजे आप अगर regular basis पे करेंगे, तो आपको ज्यादा अच्छा response मिलेगा, और ज्यादा आपको long term आपकी body को additional, external detoxification की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, topic end करने से पहले, जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं, उन्हें request करमा की चैनल को subscribe करें, वीडियो को like और share करें, जो लोग हमारे चैनल पर detoxification related videos देखना चाहते हैं, उसके लिए हमने additional videos की हैं, इनका link में comment section और i button में छोड़ दे रहा हूं, आप उसे check out करें, नया कुछ जानने को मिलेगा, समझने का मौका मिलेगा, जिससे आपको बिमारी को समझने में और treatment strategies को समझने में बदद में